एक नेक्स्ट बॉक्स एक्चुअली ममाअर्थ के डब्बे में उन्होंने मुझे ये प्रोडक्ट सेंड कर दिया है। तो ये है M caffeine micro fibre hair wrap ये देखिए। M R P price four four nine है। डिस्काउंट प्राइस आप स्क्रीन पे देख सकते हो। ओके सो नेक्स्ट मैंने लिया है एक टोनर। ये है Alps Goodness tea tree salicylic acid apple cider vinegar acne control toner for oily skin. So basically कुछ महीने पहले मैंने पार्पल ब्यूटी एडवाइज़र से आ, अपनी स्किन रिलेटेड इशू को लेके कुछ बात की थी तो उन्होंने मुझे तब ये टोनर सजेस्ट किया था। चलिए इसे भी यूज़ करके देख लेते हैं कि ये कैसा है। ओके, सो इसकी जो एमआरपी है वो है टू थ्री फाइव। नेक्स्ट मैंने लिया है ये Dermdoc honest science zero point five percent salicylic acid cleansing bar fights acne and nourish skin. ये बेसिकली बॉडी एक्ने के लिए है। फेस पे भी यहाँ पे ये भी लिखा है कि फेस पे भी आप इसे यूज़ कर सकते हो, बट मैं फेस पे सोप यूज़ करना बिल्कुल भी प्रेफर नहीं करती हूँ। और इसकी जो एम एम आर पी है वो है वन टू ज़ीरो। और ये जो सोप है मैंने चार सोप लिया है। ओके सो नेक्स्ट मैंने लिया है ये डर्मा को one percent salicylic acid gel daily face wash for active acne. और इसकी जो एम आर पी है वो है टू नाइन नाइन। ये मैंने दो लिया है। ओके सो नेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिया है डर्मा को ten percent niacinamide face serum. I don't think कि मुझे इसके बारे में ज़्यादा बोलने की ज़रूरत है क्योंकि मैंने इसके ऊपर एक रिव्यू वीडियो बनाया था। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप वहाँ जाके चेकआउट कर सकते हो। नेक्स्ट मेरे पास है डर्मा को two percent alpha arbutin face serum. I don't think so कि मुझे इसके बारे में भी कुछ बताने की ज़रूरत है। इसके ऊपर भी मैंने एक रिव्यू वीडियो बनाया था और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप वहाँ जाके चेकआउट कर सकते हो। बहुत सारे लोग मुझसे ये पूछते हैं कि वाओ का विटामिन सी सीरम कैसा है या फिर कोई भी ब्रांड पूछो। और बहुत सारे लोग कंफ्यूज भी होते हैं कि उनके स्किन में विटामिन सी सूट करेगा भी या नहीं। Specially oily and acne prone skin वालों को ये डर रहता है कि विटामिन सी उन पे सूट करेगा या नहीं।
सो, देखिए विटामिन सी एक ऐसा इंग्रेडिएंट है अगर वो आपके फेस पे सूट कर जाए तो इस दुनिया में आपसे लकी और कोई नहीं है लेकिन सूट नहीं किया तो ये फेस के लिए बहुत ही हानिकारक साबित हो सकता है। मैं पर्सनली ये मानती हूँ कि विटामिन सी बहुत ही सेंसिटिव चीज़ है। अगर सूट किया तो बहुत बढ़िया, अगर नहीं किया तो बहुत घटिया। Alpha arbutin और विटामिन सी ये दोनों का जो काम है वो काफ़ी हद तक सेम है तो Alpha arbutin ट्राई कर लो। ठीक है, आज के लिए बहुत ज्ञान दे दिया। चलती हूँ नेक्स्ट प्रोडक्ट में जो इससे मैंने ख़रीदा है। डर्मा को thirty percent A H and two percent B H A face peeling solution. तो इसकी जो एम आर पी है वो है फाइव नाइन नाइन। ये जो लास्ट वाला प्रोडक्ट मैं आपको दिखाने जा रही हूँ, कुछ लोग उसे भी पहचानते हैं बहुत अच्छी तरीके से। तो ये है Biotique Mount Ebony vitalizing serum for falling hair और इसकी जो एम आर पी है वो है वन एट फाइव। बेसिकली मैं यहाँ पे पाँच सीरम मैंने लिया है और इसी के साथ आज का हमारा जो purplle haul है वो यहीं पे ख़त्म होता है। I hope आज की जो ये वीडियो है आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बहुत जल्द मिलूंगी एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।